हेलो एवरीवन, मैं हूं नेमत और आप Nemat Khana देख रहे हैं। आज की रेसिपी है Cheese Balls. इसे मैंने हाफ लीटर के पैकेट से छेना निकालकर
बनाया है। और अगर आपके पास एक बड़ी सी कुकी साइज़ का छेना डिस्क मौजूद है तो आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं।
बनाना बहुत ही आसान है। मसाले मैंने बहुत ही कम इस्तेमाल किए हैं, तो आप भी इसे बनाएं। यहाँ पर मैंने एक प्याज इस्तेमाल किया है जिसे आमलेट कट काट लिया है, साथ में हाफ गाजर को घिस लिया है, एक कॉइन साइज़ अदरक लिया है, साथ में ढेर सारी चॉप धनिया की पत्ती है और एक हरी मिर्च है। तो अगर आपको इसे अपने बच्चों को खिलाना है तो हरी मिर्चों का बीज हटा लें। इसमें मैंने धनिया, मिर्चा, गरम Masala वगैरह नहीं इस्तेमाल किया है, तो ये इसका Taste बहुत ही डेलिकेट और सॉफ्ट होगा और आप इसे अपने बुज़ुर्गों को और छोटे बच्चों को भी खिला सकते हैं। बनाना बहुत आसान है। मैंने यहाँ पर फ्रेश छेना इस्तेमाल किया है तो ये काफ़ी मॉइस्ट है। अगर आप पहले से रखा हुआ छेना इस्तेमाल कर रहे हैं और वो ड्राई है तो आप इस पर थोड़ा सा पानी का छींटा डाल लें। यहाँ पर मैंने फ्रोज़न मटर और स्वीट कॉर्न इस्तेमाल किया है। अगर आप फ्रेश इस्तेमाल करना चाहें तो उसे थोड़ा सा उबाल लें। बीन्स और मशरूम भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फूलगोभी के छोटे छोटे टुकड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप अपनी पसंद के हिसाब से सब्जियों का चुनाव करें। प्रोटीन से भरपूर होने की वजह से ये एक Energy का अच्छा सोर्स है और इवनिंग स्नैक्स या ब्रेकफास्ट के लिए सूटेबल है। साथ ही ये लंच बॉक्स में भी दिया जा सकता है। यहाँ पर Cheese Balls की बाइंडिंग के लिए मैंने लगभग लगभग 1.5 टेबल स्पून ब्रेड क्रम्ब डाला है। अगर ये आपका ये छेना ज़्यादा मॉइस्ट है तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा ब्रेड क्रम्ब मिला सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालें, चौथाई टीस्पून चिली फ्लेक्स डाल लें। ये तीखा नहीं होता बल्कि देखने में अच्छा लगता है। और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर मौजूद है, मैं आई बटन में इसका लिंक प्रोवाइड कर रही हूँ, आप देख लेना। चौथाई टीस्पून ही मैंने काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा नींबू डाल लें, इससे ये चटपटा स्वाद वाला हो जाएगा। अगर नींबू नहीं है तो चाट Masala डाल लें, अमचूर पाउडर डाल लें या सब कुछ एक साथ भी डाल सकते हैं। तो अब इसे हाथों से अच्छी तरह मिक्स करके इसके छोटे-छोटे गोले बना लें। मैंने यहाँ पर 6 Cheese Balls तैयार किया है।
इसके अंदर मैंने काजू के एक एक टुकड़े को भर लिया है ताकि ये और ज़्यादा हेल्दी हो जाए और ज़्यादा मज़ेदार बन जाए। तो अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आप अपनी पसंद के साइज़ और शेप के हिसाब से इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लें। मैंने इसे डीप फ्राई किया है। अगर आप इसे चपटा बनाते हैं तो इसे शैलो फ्राई भी किया जा सकता है। बनाने में बहुत ही आसान है और वक्त बहुत कम लगता है, तो आप इसे बना कर देखें। तो देखिए, यहाँ पर मैंने एक एक काजू भरकर इसे हाथों के बीच अच्छी तरह से दबा लिया है। अब चूँकि ये क्रस्ट छेना से मैंने तैयार किया है तो इसकी बाइंडिंग को और ज़्यादा टाइट करने के लिए मैंने 1 टीस्पून कॉर्नफ्लोर और हाफ टी स्पून मैदे से एक घोल तैयार किया है, जिसमें थोड़ा सा स्वाद के लिए नमक भी डाल लिया है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसे लिक्विड सा बनाना है ताकि अच्छी तरह से Cheese Balls की कोटिंग हो जाए। इसे फोर्क पर उठा लें ताकि एक्स्ट्रा लिक्विड जो है वो नीचे गिर जाए। मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है, तो एक एक कर अब आप इसे कढ़ाई में डाल लें और अच्छी तरह से बाहरी सरफेस ब्राउन होने के बाद इसे निकाल लें। इसे तलने में भी मज़ा आएगा और खाने में भी। ये स्वाद से भरपूर है और मंचिंग के लिए और in between the meal snacking के लिए ये बहुत ही अच्छा है। और इसकी खूबी ये है कि आप इसके Balls को बनाकर रख लें और जब आपकी मर्ज़ी हो तब आप इसके 6-8 गोले निकालकर इसे तल सकते हैं। अगर आपका दूध फट गया है तो आप फटे हुए दूध से भी ये Cheese Balls तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे पुदीना की चटनी के साथ सर्व किया है। बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही मज़ेदार बना है। जब आप इसे एक बार बनाएंगे और Taste करेंगे तो पता चलेगा कि ये इतने कम समय में तैयार होने वाला स्नैक्स है। तो उम्मीद आज की रेसिपी को आपने एंजॉय किया है। Thank you.